हेलो नमस्ते, I am Deepali Goyal. स्वागत है आप सभी का Target gurukul पर। तो स्टूडेंट्स, आज हम मिले हैं Genaral Science के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के लिए। I hope previous videos आप सभी देख रहे होंगे, I hope so देख रहे होंगे, उसे पसंद कर रहे होंगे। पसंद आती है तो जरा लाइक शेयर कमेंट भी कर दिया करो भाई, ठीक है। चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं 10 अमेजिंग क्वेश्चन के साथ। I hope आप लोगों को मजे आएंगे आज की क्लास में। चलिए, तो पहला क्वेश्चन क्या है भाई? पहला क्वेश्चन जो हम जनरल लाइफ में देखते हैं क्या है? प्याज और लहसुन में से गंध किस तत्व की उपस्थिति के कारण आती है? The smell of onion and garlic is due to the presence of. प्याज, लड़कियां जो होती है ना, जब मतलब बड़ी हो जाती है तब तो अलग बात है, जब छोटी होती है ना कहती है मैं प्याज के हाथ नहीं लगाऊंगी, प्याज से हाथ में स्मेल आती है। होता है ऐसा सिस्टम। तो क्यों आती है वो स्मेल? या लहसुन का काम कर लो थोड़ा सा, हाथों में स्मेल आ जाती है। तो वो स्मेल किस वजह से आती है स्टूडेंट्स? क्योंकि प्याज लहसुन में होता है एक खास तत्व जिसे बोलते हैं सल्फर। तो प्याज और लहसुन में से स्मेल आने का कारण है सल्फर, जिसको एस से लिखते हैं। याद रखोगे ये बात। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अच्छा, सल्फर जो होता है वो एक नॉन मेटल होता है, यानी अधातु होता है, याद रखोगे। चलिए, जीव विज्ञान के जनक कौन है? फादर ऑफ बायोलॉजी कौन है भाई? बायोलॉजी किसने दी? ये बायोलॉजी जो कि हमें आफत बनी रहती है, एक्चुअली मुझे तो बहुत पसंद है, ठीक है। I hope अब तक तो आप लोगों को भी पसंद होगी होगी। तो ये जो बायोलॉजी, ये आफत बनी हुई है जो सब बच्चों के लिए, भाई वो बायोलॉजी के जनक कौन है? ये जीव विज्ञान दिया किसने? तो लिख लो, अजीब से साइंटिस्ट है। देखो पता है क्यों इनको हिंदी में तो बोलते हैं अरस्तु, हिंदी में बोलते हैं अरस्तु, इंग्लिश में इन्हें एरिस्टोटल बोलते हैं। बताओ, देखो नाम भी इन्होंने ना इंग्लिश हिंदी में अलग अलग रखे हैं। बताओ इससे ज्यादा औखा क्या करेंगे हमारे लिए? दो दो नाम है इनके, हिंदी में अरस्तु, इंग्लिश में एरिस्टोटल जीव विज्ञान के जनक है। बॉटनी के कौन है भाई? जो पादप विज्ञान होता है उसके कौन है? थियोप्रेस्टस। कौन है? बॉटनी के हैं थियोप्रेस्टस। कौन है? थियोप्रेस्टस, यानी पौधे के विज्ञान के। और अगर कोई पूछ ले जूलॉजी के कौन है, जंतु विज्ञान के कौन है, जानवरों के अध्ययन के कौन है, तो वो भी अरस्तु ही है, याद रखोगे। चलो अगला क्वेश्चन, लाइकेन किसका मिश्रण है? तो भाई मैडम पहले ये बता दो लाइकन क्या होता है। तो लाइकन आपने स्टूडेंट्स देखा होगा, जब पहाड़ों पे देखते हैं ना, पहाड़ों पे एक हरे रंग की ना लेयर जमी हुई होती है, ठीक है। पेड़ों की जो बार्क होती है उसके ऊपर भी हरे रंग की लेयर जमी होती है। वो कई बार काई भी होती है, लेकिन ज्यादातर वो लाइकन होता है। क्या होता है लाइकन स्टूडेंट? लाइकन होता है जब एल्गी यानी कि शैवाल अकेला ना रहे, वो अपनी दोस्ती बना ले फंगाई के साथ, फंजाई के साथ, यानी कवक के साथ। यानी कवक और शैवाल की दोस्ती बनने के बाद उनका जो दोस्ताना है उसे बोलते हैं लाइकन, ठीक है। जैसे कहते हैं ना कि जब दो दोस्तों की जोड़ी बन जाती है तो लोग उनका नाम रख देते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल वैसे ही एल्गी और फंजाई की जोड़ी को बोलते हैं क्या? लाइकन, ठीक है। तो लाइकन जो होता है स्टूडेंट, उसकी एक और खास बात है कि आपने लिटमस पेपर सुना है?
जो हमें बताता है कि कोई एसिड है या बेस? नहीं सुना होगा, नॉन साइंस वालों नहीं सुना होगा। देखो एक बार टीवी में ना पहले ऐड आती थी, डव की ऐड, डव की साबुन की ऐड आती थी। वो क्या कहते थे, वो क्या कहते थे कि हमारी साबुन न्यूट्रल है, ठीक है, यानी कि इसका पीएच जो है वो 7 है, ठीक है, ना तो ये एसिडिक है ना बेसिक है। जनरली साबुन बेसिक होती है, क्षारीय होती है, ठीक है, कड़वी होती है ना, कड़वा मतलब बेसिक, ठीक है। लेकिन वो बोलते थे कि हमारी साबुन न्यूट्रल है, तो लोग बोलते थे कि कई क्या बात भाई, प्रूफ दो कोई। तो वो अपने साबुन के साथ एक येलो रंग का कागज देते थे और कहते थे कि इस येलो रंग के कागज को जब जब आप हमारी साबुन पे लगाओगे ना तो ये नीला हो जाएगा, नहीं इसका रंग नहीं बदलेगा, जबकि आप अपनी साबुन पे लगाओगे तो ये नीला हो जाएगा। और ऐसा होता भी था। तो वो कागज जो होता था ना उसे बोलते हैं लिटमस पेपर, जो हमें बताए कि कोई चीज एसिड है या बेस, क्या बोलते हैं? Litmus paper. और वो जो लिटमस पेपर है स्टूडेंट, वो लाइकन से ही बनता है। किससे बनता है? लाइकन से ही बनता है, ठीक है। उसके अलावा लाइकन जो होता है वो प्रदूषण का इंडिकेटर भी होता है, यानी प्रदूषण का सूचक होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, हल्दी पौधे के किस भाग से प्राप्त होती है? यानी कि जो हल्दी हम खाते हैं टर्मरिक, वो हमें प्लांट के किस पार्ट से मिलती है? तो प्लांट की रूट होती है। क्या होती है? जड़ होती है, जड़ में से निकलती है। जो जड़ होती है ना प्लांट की, उस जड़ में इस तरीके से ना गांठें बनी हुई पड़ी होती है, ये होती है हल्दी, ठीक है। फिर उसका पाउडर बना के हम यूज करते हैं उसको सुखा के, ठीक है। अगला क्वेश्चन, प्रकाश संश्लेषण में हरे पौधे द्वारा कौन सी गैस छोड़ी जाती है? Which gas is produced by the plants during photosynthesis? सबसे पहले मैम फोटोसिंथेसिस क्या होता है? देखो आप सभी जानते हो हमें खाना कहाँ से मिलता है भाई, हमें खाना हमारे किचन से मिलता है। किचन में खाना कहाँ से आता है भाई? पापा बाजार से लेके आते हैं। पापा बाजार से कहाँ से लाते हैं? तो दुकानदार से लाते हैं। दुकानदार कहाँ से लाते हैं? तो कहीं और से लाता होगा भाई, हमारे क्या मतलब। लेकिन अल्टीमेटली खाना कहाँ से आता है भाई? अल्टीमेटली खाना आता है पौधों से। और पौधों के पास कहाँ से आता है? तो सूरज के प्रकाश से, एटमॉस्फेयर की कार्बन डाइऑक्साइड से, पानी से। क्या मतलब है इस बात का? सुनो ध्यान से। दुनिया में बहुत सारे जीव हैं, कुछ जीव जो खुद का खाना खुद बनाते हैं, जैसे कि पौधे। कभी देखा है आपने पौधों को जाके कभी चिप्स का पैकेट दिया है, यार खा ले यार तुझे भूख लग रही होगी, ऐसा कभी हुआ है? नहीं हुआ ना, क्योंकि पौधों का पेट तो भरा हुआ होता है, क्योंकि वो खुद का खाना खुद बनाते हैं। लेकिन आप जानवरों के पास गए हो, हाथी को कहते हो अरे अरे केला खा ले तेरे को भूख लग रही होगी, है ना, क्योंकि पता है कि वो तो खुद का खाना खुद बना नहीं सकता। तो पौधों के अंदर खास बात है, अगले धूप में खड़े होते हैं और खाना बनाते हैं। कैसे बनाते हैं? तो पौधे एटमोस्फेयर में से कार्बन डाइऑक्साइड ले लेते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड कहते हैं ना कि ज्यादा से ज्यादा पौधे उगाओ, आपका एटमोस्फेयर अच्छा रहेगा। रीजन सुनो, क्योंकि वो पहली बात जो कार्बन डाइऑक्साइड हम छोड़ते हैं उसे पौधे ले लेते हैं, क्योंकि वो हमारे कोई काम की नहीं है, पौधे ले लेते हैं। फिर हम जो पानी देते हैं वो पानी भी पी लेते हैं। फिर वो सूर्य का प्रकाश ले लेते हैं, सनलाइट ले लेते हैं, और उनके अंदर होती है क्लोरोफिल नाम की एक पिगमेंट। उनके पास एक खास चीज है जिसे क्लोरोफिल कहते हैं, जिसकी वजह से ये सारा काम होता है। हमारे पास वो चीज नहीं होती, इसीलिए हम धूप में खड़े हो जाएं। धूप में खड़े हो, हम कोई जादू है, जादू को देखा था जो कोई मिल गया मूवी में है, वो धूप में खड़ा होता था और वो एनर्जी ले लेता था। क्या हमारे अंदर ऐसा सिस्टम है, हम धूप में जाएंगे और धूप में तो हम जाके ना 2 घंटे बाद धूप में खड़े होके आ जाए ना, 2 घंटे तो आके हम पड़ जाएंगे कि भाई बहुत थक गया हूँ, यानी धूप तो हमसे एनर्जी ले लेती है उल्टा, है ना, लेकिन पौधों को देती है। सनलाइट और क्लोरोफिल की प्रेजेंस में क्या करता है, खाना बनाता है, यानी ग्लूकोज बनाता है। ये ग्लूकोज तो पौधे स्टोर कर लेते हैं, कभी फ्रूट बना देते हैं, कभी सब्जियां बना देते हैं, खुद भी खा लेते हैं, स्टोर भी कर लेते हैं, और साथ में निकालते हैं ऑक्सीजन, और ये ऑक्सीजन पौधे हवा में छोड़ देते हैं और हम क्या लेते हैं, ऑक्सीजन लेते हैं। तो ऑक्सीजन हमें कौन दे रहा है, पौधे दे रहे हैं। तो पौधे हमारे लिए फायदेमंद हुए कि नहीं हुए? हमारे काम की चीज हमें दे रहे हैं और हमारा वेस्ट हमसे ले रहे हैं, तो पौधे काम के हुए ना। तो इसी प्रोसेस को बोलते हैं प्रकाश संश्लेषण, यानी प्रकाश की मौजूदगी में संश्लेषण करना, यानी खाना बनाना। प्रकाश की मौजूदगी में सिंथेसाइज करना फूड को, इसे फोटोसिंथेसिस कहते हैं। और इसके दौरान क्वेश्चन देखो, कौन सी गैस छोड़ी जाती है? ऑक्सीजन गैस छोड़ी जाती है। कौन सी गैस ली जाती है? Carbon dioxide. इसका आंसर आ गया ऑक्सीजन। अगला क्वेश्चन, सेल नाम सर्वप्रथम किसने दिया? सेल शब्द दुनिया में जितने भी पदार्थ हैं वो परमाणु से मिलकर बने हैं, बताया था पिछली क्लास में। दुनिया में जितने भी जीव हैं, मैं हूं, आप हो, पौधे हैं, कोई भी जीव है, छोटे से छोटा बड़े से बड़ा, वायरस के अलावा सभी के सभी सेल से मिलकर बने हैं। किससे मिलकर बने हैं? सेल यानी कोशिका से मिलकर बने हैं। और कोशिका की खोज किसने की थी और कोशिका को नाम किसने दिया था पहली बार? तो उनका नाम था रॉबर्ट हुक। 6th class में आपको सेल चैप्टर पढ़ाया जाता है और वहां पर ये पहले पैराग्राफ में लिखा होता है, रॉबर्ट हुक ने 1665 में कोशिका की खोज की। वह एक मृत कोशिका थी जो कि उसने पेड़ की बार्क से ढूंढी। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 27 क्या है, किसकी कमी से घेंगा रोग हो जाता है? Goitre, which deficiency cause goitre. Goitre क्या होता है? ये जो गला होता है ना, ये फूल जाता है कुछ लोगों का, ठीक है, ये जो गला है ये फूल जाता है, इसे बोलते हैं घेंगा रोग यानी ग्वाइटर। क्या होता है ये, यहाँ पर होती है थायराइड ग्रंथि। देखो ये आपकी गर्दन बना दी मैंने, यहाँ पर एक ग्रंथि होती है बटरफ्लाई जैसी, जैसे यहाँ पे एक बो टाई लगाते हैं ना, बिल्कुल वैसी ही अंदर एक ग्रंथि होती है बटरफ्लाई जैसी, इसे बोलते हैं थायराइड ग्रंथि। इस थायराइड ग्रंथि में से ना एक हार्मोन निकलता है, थायरोक्सिन हार्मोन, ठीक है। वो हार्मोन तब निकलता है जब इसको कोई आयोडीन ला के दे। क्या आपके नमक में आयोडीन है? तो आयोडीन क्या काम आएगा? आप अगर नमक खाओगे जिसमें आयोडीन है तो आयोडीन जाएगा थायराइड के पास, कहेगा काम कर, और ये काम करेगी तो ये क्या करेगी, बॉडी के मेटाबॉलिज्म रेट को बढ़ाएगी, तो आप पतले रहोगे। कई बार कहते हैं ना कि कोई इंसान मोटा होता है तो कहते हैं यार एक बार चेक करा ले, कहीं तेरा थायराइड तो नहीं बढ़ गया। क्यों? क्योंकि थायराइड क्या करता है स्टूडेंट, बॉडी का मेटाबॉलिज्म करवाता है, यानी बॉडी में कोई चीज टूट रही है, कोई चीज जुड़ रही है, ये सारा काम थायराइड करवाता है। तो थायराइड का काम करना अच्छा जरूरी होता है।
अगर थायराइड सही से काम ना करे तो मोटापा आता है और ग्वाइटर नाम का रोग हो जाता है। तो ग्वाइटर नाम का रोग किस वजह से होता है? थायराइड के ना काम करने से। और थायराइड काम कब नहीं करता? जब उसे आयोडीन नहीं मिलता। तो अल्टीमेटली आंसर क्या आ गया? घेंगा रोग होता है आयोडीन की कमी से। क्या आपके नमक में आयोडीन है? तो वही वाली बात है, ये आयोडीन की कमी से क्या हो जाता है? थायराइड हो जाता है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28, डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल किसने दिया? तो डीएनए क्या होता है स्टूडेंट? डीएनए आपको मैंने बताया था डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, ऐसा दिखता है जैसे दो तारे आपस में लिपटी हुई हो, ठीक है। किससे मिलकर बनता है? तो ये पॉलीपेप्टाइड चैन होती है, शुगर होता है एंड बहुत कुछ। लेकिन इसके बारे में किसने बताया स्टूडेंट? तो दो जने थे जिनका नाम था क्रिक। पहला बंदा था क्रिक, दूसरा बंदा था वाटसन, जेम्स वाटसन, नाम तो सुना ही होगा, क्रिक और वाटसन। और इन्होंने 1953 में डीएनए का ये डबल हेलिक्स मॉडल दिया। ये एक हेलिक्स और ये दूसरा हेलिक्स, ये डीएनए होता है, जबकि आरएनए बस ये होता है, ठीक है, इसके पास कोई हेलिक्स नहीं होता, ठीक है, समझ में आ गया। चलिए अगला क्वेश्चन, गाय के दूध का रंग पीला किसकी मौजूदगी के कारण होता है? तो गाय का दूध का रंग पीला होता है एक खास कारक यानी एक खास पिगमेंट की वजह से, और उस पिगमेंट का नाम है स्टूडेंट कैरोटीन। क्या नाम है? कैरोटीन। विटामिन ए का ही से ही बनता है ये। कैरोटीन नाम की पिगमेंट की वजह से गाय के दूध का रंग पीला होता है। जैसे कि हमारे रक्त का रंग लाल होता है हीमोग्लोबिन की वजह से, वो क्या है? एक कारक। पत्तियों का रंग हरा होता है क्लोरोफिल की वजह से, बिल्कुल वैसे ही दूध का, गाय के दूध का रंग पीला होता है कैरोटीन की वजह से। और अगर क्वेश्चन आ जाता गाय के दूध का रंग पीला किस प्रोटीन की वजह से होता है स्टूडेंट, तो याद रखिएगा प्रोटीन जिसकी वजह से गाय के दूध का रंग पीला होता है उसका आंसर जाएगा कैसीन। कैसीन प्रोटीन की वजह से गाय के दूध का रंग पीला होता है। प्रोटीन तो कैसीन, अदरवाइज कैरोटीन, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन, गाय और भैंस के थन में दूध उतारने के लिए किस हार्मोन की सुई लगाई जाती है? Which hormone is used to produce milk in the cow and buffalo? यानी कि देखो क्या होता है, जितने भी ये गौशाला वगैरह वाले होते हैं ना, वो क्या करते हैं, कई बार गाय जो होती है वो दूध नहीं देती तो उनको टीका लगा देते हैं। टीका किस चीज का लगाया जाता है? एक हार्मोन का। कौन सा हार्मोन? वही तो इन्होंने पूछा है। तो हार्मोन है ऑक्सीटोसिन हार्मोन। क्या हार्मोन है? Oxytocin hormone. और ये बहुत ज्यादा हानिकारक होता है स्टूडेंट गाय के लिए, इसलिए उसे नहीं लगाना चाहिए। ऑक्सीटोसिन हार्मोन उनसे दूध स्रावन करवा देता है, ठीक है। गाय की बॉडी तैयार नहीं है दूध देने के लिए, लेकिन फिर भी अपने फायदे के लिए गौशाला वाले लोग ऑक्सीटोसिन का हार्मोन लगा के, इंजेक्शन लगा के उनसे दूध निकलवाते हैं। तो ऑब्वियसली वो गाय के लिए हानिकारक है ना। कोई चीज हमसे जबरदस्ती करवाई जाए तो वो हमारे लिए अच्छी नहीं है, हम नहीं चाहते ना वो, ठीक है। तो इसी के साथ आज के क्वेश्चन सीरीज को यहीं पे खत्म करेंगे। मिलेंगे नेक्स्ट सीरीज में नए क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए, कमेंट भी कर दीजिए। Take care, thank you, bye bye.